हेलो गाइज वेल्कम बैक टो माइच चैनल दिस रश्मी सिंग आज हम बनाने जा रहे हैं मारस्टर की स्पेशल पोहे कांदे पोहे जिसे आप जानते हैं कांदा पोह बनाने के लिए आमें चाहिए दो से तीन वाटी में ने पोहा ले लिया है चीनी, राई, चीरा, हल्दी, लाल मिर्च, कडी पत्ता, चार मिर्ची, टमाटर, नमक स्वादनुसा, मूमफली, यहां मैंने गैस पर एक अलूमीनियम की कराई रखती है इसमें मैं कुकिंग ओल दाल दे रहे हूं अब कोई भी कुकिंग ओल अपने चौप यूज करते हैं र यसके व हम पीकज़ें निकाल देना है ज जब तक हमारा तेल गरम हो रहा फेफरा निकाली में तेल गरम हो चुका है अब धकल जीरा 1 च्छोटी जमच जीरा जैसे से क्रैकल करने लग जाए हम इसमें दाल देंगे राई एक चोटी चमबच गड़ी पत्ता तड़के के लिए दाल देंगे इसमें मुंफरी दाल देंगे मुंफरी अपने स्वाद अनुसा डाल देंगे हमारे घर पे सब ज्यादा पसंद करते हैं इसमें जादा दाली है हमने जो कांदा काटके रखा था वह हम दाल देंगे दो बड़े कांदे और चार मेची अब इन सब को अच्छे से मिला लेंगे कांदा को हमें अगड़र लाल नहीं करना है तो हलका चाचा जो इसका क्रिस्प थैफ वह खाने में आना चाहिए इसमें दालें के मारे मसाले जो की है हल्दी लाल मिच और नमक नमक स्वाद अमिशा दालेगा हल्दी चोटी चमच लाल मिच भी बहुत थोड़ा सा चुटकी वर अब चाहे तो इस टाइम पर आप चाट मसाला भी आड़ कर सकते हैं फ्लेवर्स को और एनांस करने के लिए आपके टामाटर आप दाल देंगे इसमें जब के प्याश सोड़े से ट्रांस्लोसेंट हो जाए तब हलका गुलाबी रंग उसमें आ जाएगा तब ही आप टामाटर डाल देंगे इसमें मैं देड़ चमच चीनी डाल रही हूं यह पोह में 5-6 लोगों के लिए बना रही हूं देंगे ज़िए हमने दो कर पूरा पानी निकाल करके दिया ते आप पूह दाल कर हमें पूरा मिक्षर जो है मिला लेंगे अच्छे इन सब में आपको जब का गैस है वो मीडियum से नियौ रखना है फास्ट पे नहीं रखना है आपको और यम्मी पोहा बनकर तयार है इसे करेंगे सेव्ट से याप कोरियांडर हो आपके पाद धन्या पती हो आप उसे भी से गानिश कर सकते हैं गर्मा गरम टेस्टी कांदे पोह तयार है अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे जरूर लाइक करिएगा कॉमेंट में बताईएगा कि अगली रेसि